Hi guys and welcome to my channel. आज इस वीडियो में uric acid बढ़ने से क्या होता है और इसके बचने के क्या तरीके हैं, इसकी जानकारी को समझेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं वीडियो की। uric acid के बढ़ जाने से जोड़ों की दिक्कत, किडनी की बीमारी और दिल के दौरे जैसी खतरनाक बीमारियां भी आप पर हावी हो सकती हैं। खराब लाइफस्टाइल के कारण कई तरह की बीमारियां लोगों को परेशान कर रही हैं। ऐसे में आप uric acid जैसी बीमारी के शिकार हो सकते हैं। इसके कारण कई और गंभीर बीमारियां आपको घेर सकती हैं। ऐसे में यह जानना बेहद ज़रूरी है कि uric acid kya hota hai और अगर यह समस्या है तो इससे कैसे निदान पाया जा सकता है। इस वीडियो के ज़रिए आप ये समझ पाएंगे कि uric acid जैसी समस्या से कैसे छुटकारा पाया जाए। आइए सबसे पहले जानते हैं कि क्या है uric acid. हमारे शरीर में कई तरह के अंग काम करते हैं। इसमें किडनी एक महत्वपूर्ण कार्य करती है, जो हमारे शरीर से बनने और खाने के माध्यम से जाने वाले कई तरह के केमिकल और बेकार पदार्थों को पेशाब के जरिए बाहर निकाल देती है। इन्हीं में से एक केमिकल uric acid भी होता है, जिसकी मात्रा अगर बढ़ जाती है तो इसे किडनी के लिए निकाल पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। uric acid बढ़ने से क्या होता है, आइए इसकी जानकारी समझते हैं। शरीर में uric acid की मात्रा बढ़ जाने से कई तरह की समस्याएं आपको समझ में आने लगती हैं। uric acid के बढ़ जाने से जोड़ों की दिक्कत, किडनी की बीमारी और दिल के दौरे जैसी खतरनाक बीमारियां की शिकायत कई सारे मरीजों में देखने को मिलती हैं। कई हेल्थ एक्सपर्ट का मानना है कि अगर आपको uric acid की समस्या हो रही है तो जल्द ही डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, क्योंकि अगर इस बीमारी को लंबे समय तक नज़रअंदाज किया जाए तो किडनी फेलियर तक की नौबत आ सकती है। आइए अब जानते हैं किन चीज़ों के सेवन से uric acid बढ़ जाता है। अरहर और उड़द की दाल खाने से uric acid की मात्रा को बढ़ा हुआ देखा गया है। अगर आपको uric acid की समस्या है तो इन दालों से बचने की कोशिश करें। इसी तरह मछली के अत्यधिक सेवन और शराब या मीठी ड्रिंक्स के कारण भी आपके शरीर में uric acid तेज़ी से बढ़ सकता है। तो सलाह ये दी जाती है कि इस तरह के पदार्थ जो uric acid को बढ़ाने में कारगर हैं, उनका सेवन कम से कम या ना के बराबर किया जाए। क्या है वो तरीके जिससे uric acid को बढ़ने से रोका जा सकता है? अगर आप uric acid जैसी समस्याओं से बचना चाहते हैं तो प्यूरीन युक्त पदार्थों का सेवन कम करें, अनावश्यक दवाओं को खाने से बचें, शरीर के वजन पर विशेष ध्यान दें। इसके साथ शराब व शुगर युक्त पेय पदार्थों से दूरी बनाए रहें।
आप अपनी डाइट में सब्जियों और फल को शामिल करें। इसके साथ अपने आप को हाइड्रेटेड रखने के लिए दिन में करीब दो से तीन लीटर पानी अवश्य पिएं। वहीं अगर आप uric acid को कंट्रोल करना चाहते हैं तो फिज़िकल एक्टिविटी बहुत आसान और सबसे बेहतरीन तरीका माना जाता है। अपने रूटीन में 30 मिनट की एक्सरसाइज ज़रूर शामिल करें। इन सभी उपायों का इस्तेमाल करके आप इस uric acid जैसी समस्याओं से निजात पाने में सफल हो सकते हैं। इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले किसी भी नए वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching this video. आने वाले वीडियो में कुछ नई जानकारी को समझेंगे। तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।